नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। दोस्तों वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे हंगरी वर्सेस नीदरलैंड 11 के बीच जो होगा यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप का आज का दिन का पहला मैच। गाइस हंगरी इस टूर्नामेंट का सब, इस लीग का और आप बोल सकते हो ग्रुप बी का सबसे वीकेस्ट टीम है और नीदरलैंड 11 सबसे स्ट्रॉन्ग टीम है। तो दोनों के बीच होगा मैच। अच्छे से अगर आप वीडियो ध्यान से देखोगे ना तो आप एक बेटर टीम खुद अपने से क्रिएट कर लोगे, क्योंकि हम लोग इन डेप्थ analysis करेंगे दोनों ही टीम के बारे में। बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, सिर्फ आपको एक चीज़ ध्यान देना है, ऑफिशियल प्लेइंग 11 मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। और बॉलर जो है ना वो इस मैच में आपको रोटेट होते हुए, होते हुए दिखेगा, क्योंकि नीदरलैंड 11 ऑलमोस्ट पहुंच चुका है अपना नेक्स्ट स्टेज में और बोल सकते हो जो फिनाले राउंड होगा नेक्स्ट डे से, और हंगरी ऑलमोस्ट आउट हो चुका है। तो दोनों में चेंजेस मिलेगा, खास करके नीदरलैंड 11 में। तो ध्यान से आप वीडियो अंत तक देखना, टॉस के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड होगा। तो toss update, final update, demo team के लिए आप जरूर टेलीग्राम जुड़ सकते हो। इसके लिए डिस्क्रिप्शन वाला लिंक यूज़ करो, जो I think सबसे सेफेस्ट होगा। डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का लिंक और कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक ऐड कर दूंगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो और चाहो तो सर्च कर सकते हो एट द रेट लगा के @teamsfdf, कहीं पे गलती से भी स्पेस मत देना, ठीक है। इस मैच के analysis में हम लोग आते हैं, लाइक करके स्टार्ट रखना। 110 रन एवरेज स्कोर, रन बनते हैं बट विकेट गिरता है। और नीदरलैंड 11 अगर बैट फर्स्ट किया तो विकेट बहुत सारा गिरता है, अगर नीदरलैंड 11 चेजिंग किया तो थोड़ा सा कम विकेट गिरेगा, ठीक है। 34 मैचेस में अब तक 20 बार बैट फर्स्ट ने विन किया, 14 बार बैट सेकंड ने विन। माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों, टोटल 39 मैच हुआ है, 22 बार बैट फर्स्ट ने विन किया, 17 बार बैट सेकंड ने विन किया। हंगरी से अगर ध्यान दोगे तो विनोद रविंद्रन शायद ओपन करते हुए दिखेगा जीमस डुप्ले के साथ। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट सबसे पॉइंट निकल के आएगा वो होगा गाइस जीमस डुप्ले हर मैच में क्या बॉलिंग कराएगा। यस, एक आधा ओवर ये डाल जाता है, बट कैप वीसी नहीं बनाओ, बट टीम में रख सकते हो आप, ठीक है। Specially bat first, bat first इनके किसी बॉलर को ड्रॉप करके जीमस डुप्ले को आप अपनी टीम में रख सकते हो। विनोद रविंद्रन जितना अच्छा इनिंग्स इनका 31 रन का था, यहाँ पे मुश्किल होगा क्योंकि नीदरलैंड 11 का बॉलिंग यूनिट बहुत स्ट्रांग है। जीशान खान कुकी खेल कैप्टन बनाने लायक ठीक है, बट मैं मानता हूँ अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो ही कैप्टन बनाऊँ, सेकेंड इनिंग्स में मत कैप्टन बनाओ, हो सकता है इनका बॉलिंग का ज़रूरत ही ज़्यादा ना पड़े। अभितेश प्रसार एक बहुत ही अच्छा पंत है इस मैच में भी, मैं लास्ट मैच में भी बताया था इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, इस मैच में भी बताऊंगा। अगर इनका बॉलिंग फर्स्ट हो रहा है अभितेश प्रसार वाला टीम का तो ज़रूर इनको कैप भी से बना सकते हो, ये विकेट एक आधा निकाल ही जाते हैं और हिटिंग भी कर लेते हैं। नीचे से जो इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो हर्ष मध्यान इंपॉर्टेंट है। सेकेंड इनिंग्स में अगर आप इनका बैटिंग बॉलिंग हुआ तो गाइस उस कंडीशन में इनके मिनिमम प्लेयर लेना, चार ही प्लेयर इनफ होगा। अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो हर्ष मध्यान ट्राई कर सकते हो। अब तक इन्होंने ज़्यादा कुछ खास किया नहीं है, बट हो सकता है इनसे टीम ओपनिंग करा ले और हो सकता है कि ये भी आपको दो ओवर में एक आधा विकेट निकालते हुए दिखे।
Opening bowling Prasar Mohandas Zeeshan Kuki खेल डेथ में जीशान कुकी खेल आइडियली तो कराते हैं बट लास्ट मैच में कराया नहीं था। अभितेश प्रसार भी हेल्प कर सकते हैं। हर्ष मध्यान एम डेस फॉन्टेन। गाइस अगर बॉलिंग फ़र्स्ट होता है तो एम डेस फॉन्टेन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि इन्होंने लास्ट मैच में दो ओवर डेथ में डाले थे। ये इनका पास का रिकॉर्ड रहेगा, जहाँ पे एम डेस फॉन्टेन का रिकॉर्ड आप अगर देखोगे तो यहाँ पे मैंने शायद यहाँ पे लिखा नहीं। डिसेंट सा प्लेयर है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा अच्छा प्लेयर है। ये ये रहा ईसीसी में एक मैच में एक ओवर में एक विकेट निकाला टी ट्वेंटी आइस में पाँच मैच में दस ओवर में चार विकेट। गाइस बॉल फ़र्स्ट हुआ तो ट्राई करो, सेकेंड इनिंग्स में मत ट्राई करना। नीदरलैंड इलेवन से अगर ध्यान दोगे तो इनका जो बैटिंग यूनिट है ना, हर मैच में चेंज होता है। बट अगर प्रमुख बैट्समैन मेरे से पूछोगे तो रहेगा कौन? सेबेस्टियन ब्राट, जिसको आप कैप से बनाना। अच्छा बैट्समैन है, साथ ही साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखेगा। लास्ट मैच में नहीं कराया था क्योंकि ये ऑलमोस्ट क्वालिफाई हो चुका है, तो इनके जो बड़े प्लेयर्स हैं उनको रेस देता है। बट बैट बैट फ़र्स्ट होता है तो सेबेस्टियन ब्राट को कैप वीसी बना सकते हो। फिल बॉसबैन बॉल फ़र्स्ट हुआ तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। ओलिवर एलन बेस मेरे हिसाब से इस मैच में रख लो क्योंकि कुछ ना कुछ ये करा ही लेगा। और हाँ, इंपॉर्टेंट बात है कि टीम क्या कर रहा है, इनके जो ऐसे प्लेयर है जिन्होंने परफॉर्म नहीं किया इस सीज़न में उनको चांस दे रहा है, तो ये उनमें से प्रमुख रहेंगे। गाइस मूसा नदीम अहमद ये अगर ओपन करता है तो टीम में रखना पड़ेगा, अटैकिंग खेलते हैं। सकीब जुल्फिकर मैं मेरा मानना है कि टीम में रखा करो, रिस्क मत लो। और क्लेटन फ्लॉयड डिफ़ॉल्ट कैप्टन है, सबका दो ओवर कंसिस्टेंटली डाल रहे हैं, ठीक है। ओपनिंग बॉलिंग अगर देखोगे गाइस रियान क्लैन खेलता है तो जरूर ले लेना। और हाँ, डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, बैट फर्स्ट, ठीक है, क्योंकि आपको बैटिंग से हिटिंग और साथ ही साथ एक दो ओवर में एक दो विकेट भी लेते हुए दिख सकता है। ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं, ठीक है। कैप्टन ओपनिंग बॉलिंग अर्नव अर्लेन बेस एडथ डेथ में एस ब्रट आइडियली कराते हैं क्लेटन फ्लॉयड और फिल बॉसमैन, ठीक है। ये इनका पास का रिकॉर्ड है दोस्तों। ये रहेगा फिलहाल टीम। अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो, एक एक बात आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो नीदरलैंड इलेवन है ये अपने में बहुत सारे चेंजेस करेंगे और इनके ऐसे प्लेयर जिन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दिया या फिर नहीं कर पाया उनके उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौका देने वाले। ये रहेगा फिलहाल टीम। जहाँ पे देखोगे तो अब डेफिनेटली हमें आयरलैंड के फेवर में ही टीम बनाना है, यहाँ पे तो कोई क्वेश्चन रेस होगा नहीं। बट हमें क्या करना है कि अगर इनका बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो इनका एक्स्ट्रा बॉलर लेना है विनोद रविंद्रन की जगह, अगर बैट फर्स्ट हुआ तो विनोद रविंद्रन। दोस्तों ये रहेगा फिलहाल अपडेट। कोई भी अपडेट होगा पर्सनली मैं डेमो टीम शेयर कर दूंगा आपको टेलीग्राम पे, तो जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे।